Hello viewers, welcome to Madhulika classes. तो आज हम स्टार्ट करेंगे चैप्टर इलेवेंथ का सेकंड पार्ट, ठीक है, जिसमें हम पढ़ेंगे Excretion in animals और TRANSPORTATION in plants के बारे में। तो हमें इतना मालूम है कि हमें मालूम है, ठीक है, कि जब हम एक्सहेल करते हैं, एक्सहेल का आपको याद है ना, एक्सहेल जब करते हैं तो फिर क्या निकलता है, सी ओ टू निकलते है, कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। ये क्या है, हमारे अंदर वेस्ट ही है, ठीक है, इसका कोई यूज़फुल, you know, इम्पोर्टेंस नहीं है, ठीक है। सेकेंड जो हमारा अनडाइजेस्टेड फूड है वो भी आपको मालूम है, it was you know removed by egestion, है कि नहीं। हमने डाइजेशन चैप्टर में पढ़ा था कि इजेस्ट आउट हो जाता है जो भी अनडाइजेस्टेड फूड होता है। अब देखिए ये दो वेस्ट प्रोडक्ट्स तो रिमूव हो गए, लेकिन और भी बहुत सारी वेस्ट प्रोडक्ट्स बनते रहते हैं हमारी बॉडी में, ठीक है। सॉल्ट्स होते हैं बहुत सारे जो वेस्ट होते हैं, ठीक है। यूरिया होता है वो भी, अ, वेस्ट ही होता है, तो वो कैसे, ये सब चीज़ें कैसे रिमूव होती हैं, तो ये सब रिमूव करने के लिए ना स्पेशल सेल्स होते हैं, स्पेशल ऑर्गन्स होते हैं जो ये काम करते हैं। तो ये सब कुछ जो वेस्ट प्रोडक्ट्स हैं वो हमारे ब्लड में ही डिज़ोल्व हो जाती हैं, ठीक है, डिज़ोल्व फॉर्म में रहती हैं और उसके बाद फिर ये फ़िल्टर आउट होती हैं, ठीक है। तो वो सब कैसे होता है इसके बारे में जानते हैं। पहले हम एक्सक्रीशन का और एक्सक्रीटरी सिस्टम के बारे में पढ़ लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले जो टॉक्सिक सब्सटेंसेस को हमारी बॉडी से रिमूव करता है, ठीक है, the process of removal of waste produced in cells of the living organism is called excretion, उसी को एक्सक्रीशन कहते हैं, ठीक है। और जो पार्ट्स इन्वॉल्व हैं वो क्या बनाते हैं, एक्सक्रीटरी सिस्टम, ठीक है। तो चलिए जानते हैं एक्सक्रीटरी सिस्टम इन ह्यूमंस के बारे में। तो ह्यूमंस में जो वेस्ट होता है वो ब्लड में रहता है और ये ब्लड में से फ़िल्टर किया जाता है। ये फिल्ट्रेशन का काम करता है बेटा किडनी। क्या करता है, कौन करता है, किडनी करते हैं, ठीक है। जब ब्लड हमारी किडनीज में पहुंचता है ना तो उसमें यूज़फुल हार्मफुल दोनों सब्सटेंसेस रहते हैं। जो यूज़फुल सब्सटेंस होता है वो एब्जॉर्ब बैक हो जाता है, जो हार्मफुल सब्सटेंस होता है ना वो ब्लड किडनी जो हमारी होती है वो बीन शेप्ड होती है, ठीक है। बीन शेप्ड में इसमें ना ब्लड कैपिलरीज होती है। मैंने कैपिलरीज के बारे में आपको बताया था, आर्टरीज जो है पतली पतली ट्यूब्स में डिवाइड हो जाती हैं, उसी को कैपिलरीज कहते हैं, ठीक है। तो ये इस किडनी में कैपिलरीज हैं, ब्लड कैपिलरीज। तो जब ब्लड इनके थ्रू पास होता है ना तो ब्लड में से जो वेस्ट प्रोडक्ट है, टॉक्सिक सब्सटेंसेस हैं, वो फिल्टर हो जाते हैं और जो है एकदम साफ ब्लड फिर वापस हमारे ब्लड वेसल्स में चला जाता है, ठीक है।
देखिए यहाँ लिखा हुआ the useful substances are absorbed back into the blood, the waste dissolved in water are removed as urine. ठीक है, वो जो है फिल्टर आउट होके उसके बाद फिर वाटर में डिसॉल्व होके यूरिन के फॉर्म में हम पास करते हैं। ठीक है, किडनी से यूरिन जो है gets into urinary bladder through a tube like structure जिसको बोलते हैं यूरेटर। ये देखिए ये यूरेटर है, ये किडनीज हैं, ये देख रहे हैं, ये ब्लड वेसल्स हैं। ठीक है, यूरेटर के थ्रू ये यूरिनरी ब्लैडर में आ जाता है और फिर यूरेथ्रा से पास हो जाता है बाहर। ठीक है, ये देखिए यहाँ लिखा है यूरिनरी ब्लैडर में वो स्टोर रहता है and then it is passed out through muscular tube called urethra. ठीक है, तो किडनी, यूरेटर, ब्लैडर और यूरेथ्रा मिला के एक्सक्रीटरी सिस्टम इन ह्यूमंस बनाते हैं। अब देखिए नॉर्मली जो है एक adult human 1 to 1.8 litres of urine pass करता है इन 24 आवर्स। ठीक है, और यूरिन में सबसे ज़्यादा क्या होगा बेटा, वाटर होगा। ठीक है, सबसे ज़्यादा 95% वाटर होता है यूरिन में। ठीक है, 2.5% यूरिया होता है और बाकी 2.5% अदर वेस्ट प्रोडक्ट्स होते हैं। ठीक है, ये चीज़ आपको याद रखनी है। अब देखिए कभी-कभी गर्मियों में स्वेटिंग बहुत ज़्यादा होती है तो स्वेटिंग में क्या निकलता है पता है, सॉल्ट निकलता है, सॉल्ट एंड वाटर। ठीक है, salt and water is removed. आपने कभी-कभी देखा होगा गर्मियों में जब आप डार्क कलर के कपड़े पहनते हो तो उस पर वाइट कलर का पैच बन जाता है, मार्क बन जाता है। वो मार्क किसका होता है बेटा, वो मार्क होता है सॉल्ट का। ठीक है, इसी सॉल्ट का वो मार्क होता है। ठीक है, तो जो स्वेटिंग होती है एक तो वो हमारा जो सॉल्ट्स हैं वो बाहर निकाल रही है, <clears throat> दूसरा हमें कूलिंग करती है, हमारी बॉडी को कूल करती है। ठीक है, जिस तरह से मटके में पानी ठंडा रहता है ना, ठीक है, उसी तरह से स्वेटिंग हमारी बॉडी को भी कूल करती है। ठीक है, ये देखिए यहाँ पे सब कुछ लिखा हुआ है। <clears throat> हम्म, when we sweat it helps to cool our body. ठीक है, अब थोड़ा पढ़ लेते हैं जो हमारे बाकी एनिमल्स हैं वो क्या-क्या एक्सक्रीट करते हैं। ठीक है, तो ह्यूमन सबसे ज़्यादा क्या एक्सक्रीट करते हैं बेटा, यूरिया एक्सक्रीट करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट जो है, जो एक्वेटिक एनिमल्स होते हैं जैसे कि फिशेज़ हैं, ठीक है, ये क्या एक्सक्रीट करते हैं, ये अमोनिया एक्सक्रीट करते हैं। अमोनिया एक्सक्रीट करेंगे वो डायरेक्टली वाटर में डिजॉल्व हो जाता है। ठीक है, कुछ एनिमल्स होते हैं जैसे बर्ड्स, लिजर्ड्स, स्नेक्स, ये एक्सक्रीट क्या करते हैं, ये semi solid white coloured compound excrete करते हैं जिसको बोलते हैं यूरिक एसिड। आपने आपने बर्ड्स का पूप देखा होगा, ठीक है, ये बहुत लोगों ने एक्सपीरियंस किया होगा, तो वो वाइट कलर का होता है कि नहीं, ठीक है, वो वाइट कलर का इसलिए होता है क्योंकि वो यूरिक एसिड है। ठीक है, वो यूरिक एसिड एक्सक्रीट करते हैं। ठीक, बर्ड्स।
ठीक है। अब देखिए क्या होता है, कभी कभी ना लोगों की किडनी फेल हो जाती है, किडनी स्टॉप्स वर्किंग, ठीक है। वो क्यों होता है? कभी इन्फेक्शन की वजह से, कभी एक्सीडेंट या इंजरी की वजह से। तो क्या होता है, अगर किडनी फेल हो गया है, फेलियर में वेस्ट प्रोडक्ट्स जो है एक्यूमुलेट होने लगते हैं ब्लड में। <clears throat> हम्म, और ये अगर वेस्ट प्रोडक्ट हमारी बॉडी में एक्यूमुलेट होने लगते हैं तो फिर सर्वाइवल मुश्किल हो जाता है। तो इसीलिए अब एक आर्टिफिशियल किडनी बन गई है जिसको, जिसके थ्रू हम ब्लड को फ़िल्टर आउट करवाते हैं, उसको बोलते हैं डायलिसिस, ठीक है। डायलिसिस में क्या होता है, ब्लड हमारा फ़िल्टर करते हैं, ठीक है। जो काम किडनी करती है वो मशीन से करते हैं, बस यही होता है डायलिसिस, ठीक है। तो ये हो गया एक्सक्रीशन इन एनिमल्स के बारे में। ओके, तो अब हम पढ़ेंगे transport of substances in plants के बारे में। तो हमने ये पढ़ा है कि प्लांट्स जो होते हैं वो वाटर एंड मिनरल्स, जो वाटर एंड मिनरल न्यूट्रिएंट्स हैं वो सॉइल से लेते हैं, ठीक है। और जो फ्लावर, जो लीव्स होते हैं वो फूड प्रिपेयर करते हैं बाय फोटोसिंथेसिस, हमने पढ़ा था, ठीक है। तो जो वाटर एंड न्यूट्रिएंट्स हैं उनको लीव्स तक पहुंचना है और लीव्स से फूड को रूट तक पहुंचना है। अभी कैसे होगा? क्योंकि सारे जो सेल्स हैं प्लांट के वो सबको एनर्जी की ज़रूरत है, है ना। तो जिस तरह से ह्यूमंस में TRANSPORTATION होता है उसी तरह से प्लांट्स में भी होना चाहिए। तो उसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। तो सबसे पहले पढ़ते हैं कि transport of water and minerals कैसे होता है, ठीक है। ये देखिए रूट जो होते हैं ना, रूट में रूट हेयर्स होते हैं इस तरह से। तो रूट हेयर्स का वही काम है जो स्मॉल इंटेस्टाइन में विलाई का काम होता है। आपको याद है विलाइज, ठीक है। विलाई का क्या काम था? सरफेस एरिया को इंक्रीज़ करना। वही काम रूट हेयर भी करते हैं, वो सरफेस एरिया को इंक्रीज़ कर देते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा वाटर एंड मिनरल्स एब्जॉर्ब कर सकें, ठीक है। अब जब रूट हेयर ने एब्जॉर्ब कर लिया ना, तो उसके बाद फिर क्या होता है, फिर जो है, हाँ, फिर हमारे जो प्लांट्स हैं ना उनके पूरे बॉडी में एक जैसे पाइप लाइक वेसल्स होते हैं। जिस तरह से हमारे ब्लड वेसल्स हैं उसी तरह से प्लांट्स में भी पाइप लाइक वेसल्स होते हैं जो ट्रांसपोर्ट करते हैं वाटर एंड न्यूट्रिएंट्स को from soil to other plant parts, ठीक है। इन वे, ये वेसल्स जो हैं वो स्पेशलाइज्ड सेल से बने होते हैं जिनको बोलते हैं वैस्कुलर टिश्यूज़, ठीक है। अब देखिए आपको पता ही होगा सेल जो होता है वो एक होता है। जब एक group of cell same function perform करता है तो उसको क्या बोल देते हैं, उसको बोल देते हैं टिश्यू, है ना।
ठीक है, तो ये वैस्कुलर टिश्यू जो है वो ग्रुप ऑफ सेल्स हैं जो सेम फंक्शन परफॉर्म कर रहे हैं। ठीक है, तो जो टिश्यू वाटर एंड मिनरल्स को जो है हमारे प्लांट के रूट से ऊपर बाकी प्लांट पार्ट्स तक पहुंचाता है, उसको क्या बोलते हैं? उस वैस्कुलर टिश्यू को बोलते हैं जाइलम। ठीक है ना, वो होता है जाइलम। ठीक है, तो जाइलम क्या है? Xylem continuous network of channels हैं जो कनेक्ट करता है रूट को to leaves through stem and branches and thus transport water to entire plant part. ठीक है, देखिए ये हो गया हमारा वाटर एंड मिनरल्स का। अब दूसरा लीव्स से फूड। ठीक है, तो फूड कौन करता है भाई? फूड भी इसी तरह के एक पाइप लाइक वेसल है। दूसरा वैस्कुलर टिश्यू है वो, उसको बोलते हैं फ्लोएम। ठीक है, तो आप इसको फ, ये भी फ, तो फ से फूड, फ से फ्लोएम, तो दोनों फ्लोएम ही फूड को ट्रांसपोर्ट करता है। ठीक है, इस तरह से आप इसको याद रख सकते हैं। ठीक है, ये हो गया हमारा फूड का और मिनरल एंड वाटर का TRANSPORTATION इन PLANTS। तो आप ये चीज़ कैसे देख सकते हैं, ये हम, ये जो एक्टिविटी 11.3 है, ये मुझे लगता है class 6th में नहीं, अभी, अ, class 7th के ही फर्स्ट चैप्टर में भी था शायद, कि एक वाटर ग्लास लीजिए, उसमें वाटर डालिए और उसमें जो है इंक डालिए और फिर कोई भी एक you know herb लीजिए और उसको ओवरनाइट रख दीजिए। नेक्स्ट डे आप ऑब्जर्व करेंगे इस तरह से, अगर उसका आपने सेक्शन कट किया तो वो रेड कलर उसमें दिखेगा। तो ये रेड कलर के जाइलम ही दिख रहे हैं, ये वैस्कुलर टिश्यूज़ हैं। ठीक है, इससे पता चलता है कि yes water has been transported from roots to ऊपर लीव्स तक। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं ट्रांसपिरेशन के बारे में। तो ट्रांसपिरेशन के बारे में भी हमने पढ़ा हुआ है class 6th में कि जितना भी वाटर प्लांट ने एब्जॉर्ब किया फ्रॉम रूट, ठीक है, तो वो सारा का सारा वाटर यूटिलाइज नहीं होता है, कुछ वाटर जो है इवेपोरेट हो जाता है फ्रॉम the stomata, ठीक है, और which are present on the surface of leaves. इसी प्रोसेस को बोलते हैं ट्रांसपिरेशन। ठीक है, The water evaporates through stomata present on the surface of leaves by the process of transpiration. ये जो इवेपोरेशन हो रहा है इससे ना एक सक्शन पुल होता है, जिस तरह से हम स्ट्रॉ में ऊपर से, अ, वाटर को, अ, खींचते हैं ना, उसी तरह से एक सक्शन पुल बनता है। ठीक है, जिसकी वजह से रूट से ऊपर तक पूरा पानी आ जाता है जाइलम में। ठीक है, तो बड़े-बड़े जो ट्रीज़ होते हैं उसमें जो ट्रांसपिरेशन है वो एक तरह से हेल्प करता है ट्रांसपोर्ट ऑफ वाटर को भी। ठीक है, ये हो गया। ठीक है, the evaporation of water from leaves generate a suction pull the same that you produce when you suck water through a straw, which can pull water to great heights in tall trees. और ट्रांसपिरेशन एक और काम करता है, कूलिंग ऑफ द प्लांट। ठीक है, जिस तरह से स्वेटिंग हमें कूल करती है उसी तरह से ट्रांसपिरेशन प्लांट्स को कूल करता है।
ठीक है, तो इस तरह से हो गया ये हमारा चैप्टर फिनिश। आप दोनों पार्ट्स, पार्ट वन भी देखिए पार्ट टू भी देखिए, तब ये पूरा चैप्टर आपका फिनिश होगा। ठीक है, keywords ammonia, artery, blood, blood vessel, capillary, circulatory system, dialysis, excretion, excretory system, hemoglobin, heartbeat, kidney, phloem, plasma, platelets, pulse, red blood cell, root hair, stethoscope, sweat, tissue, urea, ureter, urethra, uric acid, urinary bladder, vein, white blood cell and xylem. ये सब कुछ हमने सारे वर्ड्स पढ़े हैं, समझे हैं, उनका क्या फंक्शन है वो भी जाना है। तो इस तरह से ये हो गया हमारा पूरा का पूरा चैप्टर फिनिश। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए वीडियो को, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.